हाय गाइस, मेरा नाम है Shadab और आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि कैसे आप लोग real time location tracking system बना सकते हो। तो इस वीडियो में हम लोग Socket.io की मदद से आपका लोकेशन ट्रैक करेंगे और एक मैप के ऊपर डिस्प्ले करेंगे। तो गाइस, ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को एंड तक देखते रहिए। और इस वीडियो में आप लोग Socket.io की मदद से कैसे लोकेशन को डिस्प्ले कराते हो, रियल टाइम में कैसे कनेक्शन और डिसकनेक्शन होता है, ये सब हम लोग जानेंगे Socket.io की मदद से। तो Realtime Location Tracking बनाने के लिए अगर आप लोग रेडी है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और अभी हम लोग इसका डेमो देखते हैं। तो डेमो में आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे मेरा एक लोकेशन है और यहाँ पे मेरे को लोकेशन अलाउ करने का ऑप्शन पूछ रहा है। तो यहाँ पे मैं लोकेशन अलाउ करूँगा तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि मेरा जो करंट लोकेशन है, जहाँ पे मैं अभी बैठा हूँ वहाँ का लोकेशन आ गया है। तो ये मेरी एग्जैक्ट लोकेशन है जहाँ पे मैं बैठा हूँ। और अगर मैं यहाँ पे न्यू टैब में ओपन करूँ, ओके गाइस, तो यहाँ पे जैसे मैं न्यू टैब में ओपन करता हूँ लिंक, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मेरा एक सेकंड लोकेशन भी यहाँ पे ऐड होता हुआ दिख जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग जैसे मैं सेम लोकेशन पे हूँ तो यहाँ पे थोड़ा डार्क शेडो टाइप आपको दिखेगा। तो इसकी मदद से हम लोग यहाँ पे समझ सकते हैं कि यहाँ पे दो लोकेशन ऐड है। अभी जैसे मैं यहाँ पे एक लोकेशन बनूंगा, बंद करूँगा तो रियल टाइम में ही, एकदम रियल टाइम में मेरा लोकेशन हट जाएगा, यहाँ से मैप पे से मारकर वो हट जाएगा। तो यहाँ पे जो जो ऐड रहेंगे वो सारे यहाँ पे दिखाई देंगे। तो कुछ इस तरीके से आज हम लोग इस चीज़ को बनाने वाले हैं। वीडियो को एंड तक देखिए और चलिए अभी हम लोग डेवलपमेंट एकदम स्टार्ट से स्टार्ट करते हैं। सो, यहाँ पे अभी हम लोग एक फ़ोल्डर बना लेते हैं और यहाँ पे मैं फ़ोल्डर बना के उसका नाम दे देता हूँ मैं Realtime Tracking location. Folder का नाम आप लोग कुछ भी दे सकते हो। तो यहाँ पे मैं अपना एक नाम दे देता हूँ Realtime Tracking लोकेशन। उसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके वी एस कोड में मैं ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं फुल स्क्रीन कर लेता हूँ वी एस कोड की। सब सेट है। अभी हम लोग को यहाँ पे न्यू टर्मिनल ओपन करना है। तो न्यू टर्मिनल ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे एक एम टी Node.js का प्रोजेक्ट बनाना है। तो सबसे पहले जूम कर लेता हूँ और N P M init hyphen Y लिखता हूँ। हाइफन वाई का मीनिंग है कि जो भी प्रॉम्प्ट रहेगा सबको तुम अलाउ कर रहे हो फोर्सफुली, तो हाइफन वाई रहने देना। तो पैकेट डॉट जेसन आपका यहाँ पे बन के रेडी हो जाएगा। यहाँ पे जितने भी है ये आपकी एक रूट डायरेक्टरी एक तरीके से लाइसेंस है इस प्रोजेक्ट का, तो इसको आपको सेफली रखना है। यहाँ पे सब कुछ हो गया। अभी हम लोग यहाँ पे एक इंडेक्स डॉट जे एस की फ़ाइल बनाएंगे। तो विंडोज़ में हम कुछ इस तरीके से कमांड के जरिए से फ़ाइल बना सकते हैं। तो एफ एस यूटिल हमारा फाइल ऑपरेशन बताना है और कौन सा ऑपरेशन हम लोग परफॉर्म करें वो भी बता के हम लोग यहाँ पे index dot J S file बना दिए हैं।
सक्सेसफुली। ओके गाइस, तो यहाँ पे हमारा सब कुछ सेट है। अभी हम लोग जहाँ पे आके अभी पैकेजेस इंस्टॉल करेंगे। तो जैसे मुझे यहाँ पे एक्सप्रेस चाहिए, ई जी एस चाहिए और यहाँ पे मुझे Socket, Socket.io चाहिए। ओके, सो Socket.io चाहिए मुझे यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं ये सब लेके इंस्टॉल कर देता हूँ। यहाँ पे एक्सप्रेस की मदद से हम लोग पूरा अपने राउटिंग वगैरह सब कुछ मैनेज करेंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख लीजिए पैकेज डॉट जेसन के अंदर हमने डिपेंडेंसीज के अंदर तीन पैकेज इंस्टॉल करी है। कमांड को मैं अभी यहाँ पे पूरा टर्मिनल क्लियर कर लिया हूँ। अभी यहाँ पे हम लोग को अपना पूरा सेटअप करना है। तो इंडेक्स डॉट जे एस के अंदर हम लोग अपना सर्वर रेडी करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं अपना एक्सप्रेस को कनेक्शन पूरा प्रॉपरली बना लेता हूँ। तो const express is equal to express को मैंने रिक्वायर कर लिया। यहाँ पे अभी हम लोग ऐप के अंदर, ऐप वेरिएबल के अंदर हम लोग अपना राउटिंग का पूरा मैनेज करेंगे। ओके, सो यहाँ पे मैं अभी जाता हूँ और एक गेट रिक्वेस्ट बनाता हूँ, एक गेट राउट बनाता हूँ स्लैश के ऊपर, और यहाँ पे मैं एक फंक्शन बना देता हूँ और इसके अंदर मैं चलिए ठीक है R E S recent hello world में यहाँ पे क्लाइंट साइड पे भेज देता हूँ। और यहाँ पे भी हम लोग को लिसन भी करना पड़ेगा, तो यहाँ पे मैं थ्री थाउजेंड पोर्ट के ऊपर अपने राउट को लिसन करूँगा। सो ये पूरा मैनेजमेंट हमारा एक्सप्रेस जेएस की मदद से हो रहा है। तो यहाँ पे हमारा इतने से कोड में पूरा कनेक्शन रेडी हो गया एक्सप्रेस जेएस की मदद से। तो यहाँ पे मैं कमांड में जाके N P x node mon लिखूँगा तो मेरा सर्वर रेडी हो जाएगा। और यहाँ पे मैं जाता हूँ अभी क्रोम के अंदर, तो यहाँ पे मैं क्रोम में जाता हूँ। सो यहाँ से मैं क्रोम लाता हूँ, क्रोम। ओके, क्रोम लाने के बाद यहाँ पे हमें local host three thousand port number पे जाना है। ओके गाइस, तो लोकल होस्ट थ्री थाउजेंड, ओके, तो यहाँ पे हमें आ गया है एरर। ओके सॉरी, हमने अपना रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स जो हमें पैरामीटर में मिलता है वो ले लिए थे, उसका एरर था। तो यहाँ पे आप लोग देख लीजिए सक्सेसफुली हेलो वर्ल्ड हमारे यहाँ पे Node.js के अंदर आ चुका है। गेट सेट रेडी गाइस। तो यहाँ पे हमारा अभी छोटा सा काम हुआ, सिर्फ सर्वर बना है। अभी हम लोग एक स्टेप आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे अभी हम लोग अपना Socket का कनेक्शन करते हैं। तो सबसे पहले मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ और इसके अंदर हम लोग एच टी टी पी का मदद से हम लोग एक सर्वर क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले एच टी टी पी को हम लोग यहाँ पे रिक्वायर कर लेंगे गाइस। रिक्वायर करने के बाद यहाँ पे अभी हम लोग को Socket का कनेक्शन बनाना है। तो यहाँ पे मैं Socket का कनेक्शन बनाऊंगा। सबसे पहले मैं यहाँ पे Socket.io को भी रिक्वायर कर लूँगा।
ओके गाइस, तो यहाँ पे Socket.io हमारा रिक्वायर हो गया। उसके बाद अभी हम लोग यहाँ पे अपना सर्वर का कनेक्शन करेंगे। तो एक वेरिएबल बनाता हूँ यहाँ पे मैं वापस से, तो H T T P dot create server, और इसके अंदर अभी हम लोग अपना Socket.io का जो भी सर्वर है हम लोग यहाँ पे पुट कर देंगे। तो यहाँ पे मैं अपने एक्सप्रेस के सारे पूरा जो भी हमारा प्रोजेक्ट है Node.js का, एक्सप्रेस का ऐप, ऐप हमारा राउट है, उसको हम लोग यहाँ पे वे अपना आर्ग्यूमेंट में पास करके एक वेरिएबल में स्टोर कर लेंगे। यहाँ पे भी हम लोग कॉन्स्ट एक वेरिएबल बनाएंगे आईओ नाम का, और यहाँ पे हम लोग सर्वर Socket.io और इसके अंदर मैं सर्वर को पास कर देता हूँ। तो यहाँ पे इतने से कोड के अंदर हमारा पूरा Socket का कनेक्शन रेडी हो चुका है इतने मिनिमम कोड के अंदर गाइस। तो यहाँ पे सब कुछ हमारा रेडी, और यहाँ पे मैं सर्वर डॉट लिसन कर देता हूँ ताकि हमारा Socket का जब जब कनेक्शन चेंज हो तो हमारा ये सर्वर रिस्टार्ट होता रहे अपना आप। ओके गाइस, तो इतने से कोड में हमारा सब कुछ रेडी हो गया। अब हम भी हम लोग एक यहाँ पे एक स्टेप आगे बढ़ते हैं, एक स्टेप आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे अभी हम लोग अपना पब्लिक फोल्डर्स वगैरह जो भी हमें स्टैटिक फाइल्स वगैरह बनानी है वो सब बनाएंगे। तो सबसे पहले ऐप डॉट यूज़ हम लोग अपना ई जी एस का इंजन, ई जी एस मतलब एम्बेडेड जावास्क्रिप्ट गाइस। तो यहाँ पे एम्बेडेड जावास्क्रिप्ट आपको बनानी पड़ेगी। एम्बेडेड जावास्क्रिप्ट क्या है कि हम लोग जो भी हमारा इंडेक्स फाइल रहता है, एच टी एम एल फाइल रहता है, उसके अंदर कुछ हमें कोई चीज़ वगैरह चेंज करने, कोई टैग्स वगैरह चेंज करने हैं, तो आप लोग एम्बेडेड जावास्क्रिप्ट का इस्तेमाल से वहाँ पे कर सकते हो। जैसे अपने आपका एक एच टी एम एल फाइल है, उसके अंदर एच वन टैग आपको दस बार चलाना है, तो आप लोग यहाँ पे एम्बेडेड जावास्क्रिप्ट लगा सकते हो ताकि आपको आपके एच टी एम एल फाइल के अंदर ज़्यादा कुछ चेंजेस ना करना पड़े। तो यहाँ पे मैं ऐप डॉट यूज़ और यहाँ पे मैं एक पब्लिक फोल्डर का इस्तेमाल करूँगा गाइस। तो पब्लिक फोल्डर हम लोग को यहाँ पे एक बनाना पड़ेगा। सबसे पहले मैं यहाँ पे पाथ को रिक्वायर कर देता हूँ, नहीं तो एरर आ जाएगा। ओके गाइस, यहाँ पे हम लोग ने पाथ को रिक्वायर कर लिए। अब हम लोग जाते हैं यहाँ पे एक फोल्डर बनाते हैं पब्लिक नाम का, एकदम रूट के अंदर बनाना है गाइस। ध्यान रखिए कहाँ पे मैं बना रहा हूँ, पब्लिक फोल्डर एकदम रूट डायरेक्टरी में बनाना है। और इसके अंदर एक जेएस का फोल्डर बना लीजिए और उसके अंदर स्क्रिप्ट डॉट जे एस ये फाइल आप बना लीजिए और उसी के अंदर आप लोग सी एस एस भी बना सकते हो, बना लीजिए। और style dot C S S ये दे दीजिए, ये फाइल ज़रूरी है आपको अगर चाहिए तो। ओके, तो स्टाइलिंग वगैरह मैं यहाँ पे करना चाहूँगा, जैसे मैं जो भी डिफ़ॉल्ट स्टाइल लेते हैं वो सब डाल देता हूँ, जैसे मार्जिन, पैडिंग और बॉक्स साइजिंग वगैरह, ये सब कुछ मैं यहाँ पे इनपुट कर दूँगा।
ओके गाइस, और यहाँ पे मैं एच टी एम एल और अपने बॉडी ये दोनों को मैं विथ हंड्रेड परसेंट और हाइट भी हंड्रेड परसेंट ये मैं दे दूंगा यहाँ पे। ओके गाइस, इतना सेट हो गया। Style dot C S S हमारे यहाँ पे रेडी हो गया। अभी हम लोग जाते हैं यहाँ से अभी एक फोल्डर बनाते हैं व्यूज़ नाम का, और इसके अंदर फाइल बनेगी index dot E J S. E J S means embedded JavaScript, और इसका कोड आपको ना डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा गाइस, तो ज़्यादा मेहनत नहीं करना है, आपको सिर्फ डिस्क्रिप्शन में जाना है, कोड को यहाँ पे लाके कॉपी पेस्ट कर देना है। सिर्फ एक बॉयलर प्लेट है, कुछ ज़्यादा उसके अंदर है नहीं। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ चेक डिस्क्रिप्शन, आप लोग डिस्क्रिप्शन में जाके वो कोड को लाके यहाँ पे सिंपली पेस्ट कर दीजिए। तो यहाँ से मैं कोड लाया और यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया। तो यहाँ पे आप लोग देख लीजिए कुछ सीडियंस लिंक है। ओके गाइस, तो यहाँ पे हमारा देख सकते हो सब कुछ है, टाइटल्स वगैरह सब कुछ सेट है। कुछ सीडियंस यहाँ पे लिंक है। तो मैं चाहता हूँ आपको यहाँ पे एक बार कैसे लाना है ये सब कुछ मैं प्रोसेस आपको बता दूँ। तो सब कुछ मैं कट करूँगा, डिलीट करूँगा ये सब, सिर्फ जो style dot C S S और हमारा स्क्रिप्ट डॉट जे एस इसको मैं लिंक रहने दूँगा। और गाइस हम लोग यहाँ पे एम्बेडेड जावास्क्रिप्ट का इस्तेमाल करें, इसके लिए हम लोग को पब्लिक फोल्डर लिखने की ज़रूरत नहीं है। अभी जाते हैं हम लोग अपने ब्राउज़र में और यहाँ पे हम लोग सर्च करते हैं लीफलेट। ओके, सो यहाँ पे लीफलेट, हमें लीफलेट सी डी एन की ज़रूरत है। Okay, Leaflet C D N not first link, back जाता हूँ मैं यहाँ पे और लीफलेट सी डी एन और ये वाले लिंक के ऊपर में जाना है सी डी एन के, और यहाँ से हमें मिनीफाई वर्जन ऑफ लीफलेट का जे एस फाइल उठाना है। यहाँ पे पेस्ट करता हूँ मैं और जाके मुझे वापस से वहाँ पे minified version of Leaflet C S S का भी लिंक उठा के यहाँ पे हमें लाके पेस्ट कर देना है। इसी तरीके से हम लोग Socket.io का भी सी डी एन निकालेंगे। तो Socket.io C D N search करेंगे, क्लाइंट इंस्टॉलेशन के अंदर जाएंगे और यहाँ पे देखेंगे हम लोग को सी डी एन यहाँ पे मिल जाएगा। तो इसको मैं कॉपी करता हूँ यहाँ पे और अपने वी एस कोड के अंदर जाके लीफलेट डॉट जे एस के नीचे जाके मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। तो कॉपी किया हूँ मैंने यहाँ पे, उसको लाके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैं का कमेंट भी डालते हुए चलूँगा ताकि आपको समझ में आए। तो कमेंट भी डाल देता हूँ मैं यहाँ पे ताकि आपको समझ में आए। ये leaflet C D N J S है, नीचे वाला Socket.js है। ओके गाइस, तो इतना इसका काम हो गया अभी हमारे यहाँ पे।
यहाँ पे भी मैं छोड़े जाने दो, इधर पे नहीं डालता हूँ कुछ भी, सेव करता हूँ मैं फाइल। और इतना हमारे यहाँ पे index dot E G S का काम हो गया और style dot C S S भी बंद करता हूँ। अभी यहाँ पे हमें स्क्रिप्ट डॉट जे एस के अंदर हमारा पूरा कोड लिखना है। ओके गाइस, तो स्क्रिप्ट डॉट जे एस के अंदर हम लोग यहाँ पे अपना जो भी Socket.io जो हमें सी डी एन प्रोवाइड करता है I O, okay, I O function के अंदर से हम लोग को एक वेरिएबल के अंदर हम लोग उसको स्टोर कर लेंगे Socket के अंदर। ओके गाइस, तो इस तरीके से हम लोग इस्तेमाल करेंगे Socket के पैकेजेस और Socket का कनेक्शन पूरा हम लोग बनाते हुए चलेंगे। तो अभी हम लोग यहाँ से जाएंगे और यहाँ से अभी हम लोग को प्रॉपरली एक ओके, तो यहाँ पे अभी हम लोग क्या करते हैं, एक काम करते हैं, सबसे पहले आईओ का कनेक्शन बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैं जाता हूँ और यहाँ पे मैं देखता हूँ सब कुछ नहीं मिल रहा है मुझे, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आईओ का कनेक्शन बना लेते हैं। तो आईओ डॉट ऑन ऑन और ये की कीवर्ड है कनेक्शन के लिए, तो यहाँ पे आपको कनेक्शन के लिए कनेक्शन लिखना पड़ेगा और कनेक्शन बनाने के लिए आपको यहाँ पे कॉल बैक फंक्शन भी देना पड़ेगा। और इसके अंदर मैं लॉक करा देता हूँ कि न्यू कनेक्शन। ओके, सो यहाँ पे मैं न्यू कनेक्शन लिख देता हूँ ताकि जब जब न्यू कनेक्शन आए तो हमें पता चल जाए। तो यहाँ पे देखते हैं अभी हम लोग सब कुछ सही है हमारे यहाँ पे। अभी हम लोग ब्राउज़र में जाते हैं, रिफ़्रेश करते हैं, क्यों नहीं आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे अभी हम लोग को सॉरी यहाँ पे आर ई एस रेंडर करना था, ना कि सेंड। और यहाँ पे हम लोग इंडेक्स वाली फाइल को सेंड कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग टर्मिनल में भी देख सकते हो न्यू कनेक्शन आ चुका है। और यहाँ पे मैं कंसोल डॉट लॉग हेलो ये भी लिख के देख लेता हूँ। तो यहाँ पे हेलो भी हमारा कंसोल के अंदर आ चुका है ब्राउज़र के, और न्यू कनेक्शन भी हमारा टर्मिनल में आ गया है, देख सकते हो आप लोग यहाँ पे। तो इस तरीके से हम लोग अपना पूरा कनेक्शन क्रिएट कर रहे हैं, देखते जा रहे हो, जितनी बार रिफ़्रेश कर रहे हो न्यू कनेक्शन हमारा आते जा रहा है। तो इस तरीके से हमारा न्यू कनेक्शन क्रिएट हो रहा है। अभी हम लोग यहाँ पे अपना ब्राउज़र से परमिशन लेंगे। तो यहाँ पे मैं navigator dot navigator dot geo location, और अगर ये हमें मिला तो इसके अंदर जाएंगे हम लोग और यहाँ पे navigator dot geo location dot, अभी हम लोग यहाँ पे वॉच पोजीशन करेंगे। पोजीशन हम लोग यहाँ पे चेक करने के लिए वॉच पोजीशन लगाते हैं। उसके अंदर हम लोग अब इटरेटर का इस्तेमाल करेंगे पोजीशन, ओके। और यहाँ पे पोजीशन हम लोग लेंगे और पोजीशन के अंदर से हम लोग लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड निकालेंगे। तो यहाँ पे मैं डिस्ट्रक्चर करूँगा। तो यहाँ पे मैं पोजीशन डॉट कॉर्ड्स, कोऑर्डिनेट्स का कॉर्ड्स, और यहाँ पे इसके अंदर से मैं लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड, ये दो चीज़ ले लेता हूँ। और यहाँ से मैं एक क्लाइंट साइड से Socket की मदद से एमिट, मतलब एमिट मतलब पास करना, Socket के अंदर हम लोग एमिट के मतलब पास करते हैं जितने भी कनेक्शन उस सर्वर से जुड़े उसको हम लोग अपना Socket की मदद से सारे को एक स्प्रेड कर देते हैं डेटा। तो यहाँ पे मैं Socket डॉट एमिट करता हूँ और क्लाइंट लोकेशन सेंड कर देता हूँ इस कीवर्ड की मदद से। ओके, तो आप लोग यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हो। मैंने यहाँ पे क्लाइंट लोकेशन सेंड लिखा हूँ, लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड यहाँ से मैं भेज देता हूँ। तो इसकी मदद से हम लोग का सबसे पहले नेविगेटर चेक होगा। ओके, सो अभी हम लोग यहाँ पे दूसरी चीज़ अगर कुछ एरर आ गया तो उसको भी हैंडल करना है, तो एरर हैंडल कर लेते हैं, कंसोल डॉट एरर, ये चीज़ हम लोग हैंडल कर लेते हैं। अभी हम लोग बताते हैं यहाँ पे हमें जो एकदम हाई एक्यूरेसी ऑफ हमारा लोकेशन चाहिए लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड, तो इसे इनेबल। टाइम आउट, इसे भी हम लोग यहाँ पे हर पाँच सेकंड में हमारा ये Socket.io check करता रहेगा। और कैशिंग हमें नहीं करना है तो मैक्स एज हम लोग यहाँ पे जो भी है इसको ज़ीरो कर देते हैं मैक्सिमम एज को। तो इतने से कोड से हम लोग का यहाँ पे पूरा कनेक्शन बन जाएगा और हमें रिक्वेस्ट मारेंगे तो हमें हमारा पूरा कनेक्शन बनते हुए मिल जाएगा। ओके, सो अभी हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम हम लोग मैप बनाते हैं और यहाँ पे मैं एल मतलब लीफलेट लीफलेट का अंदर जो हमारा एल मेथड है उसकी वजह से L dot map map method में हम लोग आर्ग्यूमेंट पास करेंगे मैप। ओके, तो यहाँ पे उतने से हमें कुछ भी नहीं आएगा। यहाँ पे एक तरीके से सिर्फ उतना सा कोड लिखने से हमें हमारा यहाँ पे परमिशन पूछेगा, तो यहाँ पे हम लोग अलाउ कर देंगे तो हमें अलाउ हो जाएगा। डिनाई करोगे तो कनेक्शन डिनाई हो जाएगा और एल डॉट मैप फिर वापस से नहीं चलेगा, आपको रीसेट करना पड़ेगा। यहाँ पे मैं अभी यहाँ पे इसका सेट व्यू कर देता हूँ और इसके अंदर मैं लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड ज़ीरो कॉमा ज़ीरो रख देता हूँ ताकि एकदम सेंटर में आ जाए, वो अपनी दुनिया के एकदम सेंटर में है। ओके, यहाँ पे भी कुछ भी नहीं आएगा। और सिक्सटीन मैंने उसका लेवल सेट किया हूँ, उतना जूम रहेगा वो। अभी हम लोग को उसको लाने के लिए अभी हमें टाइल्स अपना सेट करना पड़ेगा, तो हम लोग यहाँ पे टाइल ऐड करते हैं। टाइल मीन्स जो जितने स्क्रीन के अंदर हमें जितना दिखता है अपना लोकेशन उतना उसको हम लोग टाइल बोलते हैं। तो एक लेयर हम लोग बनाते हैं टाइल लेयर मेथड से, एल डॉट टाइल लेयर, और इसके अंदर अभी हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, एक आपको यहाँ पे एक लिंक डालनी पड़ेगी, तो ये लिंक मैं यहाँ पे कॉपी करके पेस्ट करता हूँ। डिस्क्रिप्शन में देख लीजिए, आपको वहाँ से भी मिल जाएगा वो लिंक।
और यहाँ पे भी हमें कॉल बैक फंक्शन लगाना है। तो यहाँ पे आपको अगर कोई एट्रीब्यूट सेट करना है, जैसे मैं एक एट्रीब्यूट सेट करके आपको बता देता हूँ, एट्रीब्यूशन का इस्तेमाल करना। और यहाँ पे जैसे मैं अपना चैनल का नाम लिख देता हूँ Programming with Shadab. ओके, तो यहाँ पे अभी कुछ भी नहीं आएगा क्योंकि अभी तक हम लोगों ने मेन चीज़ की नहीं है। तो क्यों नहीं आया, हमें अब उसको अपने मैप के अंदर ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ऐड टू मैप लिखते हैं और ये जो हमारा एल डॉट मैप है इसको एक वेरिएबल में स्टोर कर लेते हैं। ओके, सो चेक करते आए कि नहीं, तो हम्म, हम्म, नहीं आया। कंसोल में भी देखते क्यों नहीं आ रहा है। ओह, चेक करते क्यों नहीं आ रहा है, डीबग करते हैं, सर्वर रिस्टार्ट करते हैं, नहीं आया, अभी तक नहीं आया है। क्या प्रॉब्लम होगी? ओह, मैं बुद्धू। Style dot C S S में हमें मैप जो हमारा यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग index dot sorry index dot E G S के अंदर जाते हैं। यहाँ पे हमारा जो डीफ एक बना है जिसके अंदर आईडी मैप है, इसकी हम लोग ने विथ और हाइट सेट ही नहीं करी। तो विथ हंड्रेड परसेंट और हाइट भी हाइट भी हंड्रेड परसेंट यहाँ पे हम लोग सेट कर लेते हैं और एक्स्ट्रा ये हटा दें। अभी हम लोग रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पे हमें हमारा मैप बन के मिल जाएगा। थोड़ा जूम आउट करता हूँ, आप भी बोलेंगे ये ब्लू ब्लू क्या है, तो हम एक्चुअली में हम लोग अभी दुनिया में आ चुके हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा पूरा मैप है। तो यहाँ पे मैं जूम करता हूँ, देखता हूँ यहाँ पे मुंबई कहाँ पे है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मुंबई है हमारा। तो प्रॉपरली हम लोग ने मैप वगैरह लेके आ गए हैं। अब हमें मार्कर्स लगाने हैं अपने। तो यहाँ पे हमें पूरा बाकायदा एकदम सही तरीके से सब कुछ करना है, अभी कोई भी स्टेप्स हम लोग मिस नहीं करेंगे। तो और यहाँ पे अभी हम लोग जाते हैं और यहाँ पे भी जो हमने एक सॉकेट डॉट कनेक्शन एमिट किया है इसको अभी सर्वर के अंदर जाके एक्सेप्ट करते हैं। तो जो हम लोग ने कनेक्शन क्रिएट करे यहाँ पे सॉकेट डॉट ऑन और जो क्लाइंट ने भेजा उसे एक्सेप्ट करेंगे। और यहाँ पे अभी हम लोग डेटा हमें हमें मिलेगा वहाँ से, जो क्लाइंट ने भेजा डेटा वो हम लोग यहाँ पे आर्ग्यूमेंट में पास करके एक्सेप्ट करेंगे। और यहाँ पे अब लोग मतलब सर्वर को एक्सेप्ट मिल गया है। अभी सर्वर वापस से सारे उसके जो सर कनेक्टेड नोड्स हैं उसको एमिट भेजेगा। एमिट मतलब वापस से डेटा पास करेगा, स्प्रेड करेगा। तो यहाँ पे मैं आईओ डॉट एमिट लिखूँगा और इसके अंदर अभी हम लोग को रिसीव्ड मतलब जो यहाँ से सर्वर भेजेगा और हमारा क्लाइंट एक्सेप्ट करेगा। तो सर्वर का एक यूनिक हम लोग वर्ड बना लेते हैं, सर्वर लोकेशन सेंड, और इसके अंदर ये सिर्फ हमें यहाँ से पास करेगा आईडी सॉकेट डॉट आईडी और डेटा जो क्लाइंट से आए उसको प्रॉपरली स्प्रेड करके यहीं से हम लोग भेज देंगे डॉट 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 लगा के। ओके, तो इस तरीके से जो हम लोग को क्लाइंट से रिक्वेस्ट आई, सर्वर ने उसका रिप्लाई दिया है within a minute, within a second. ठीक है, अभी यहाँ पे अब लोग हम लोग मार्कर बना लेते हैं। तो मार्कर बना लिए और इसके अंदर अभी हम लोग जो सर्वर ने रिक्वेस्ट भेजा है उसे हम लोग यहाँ पे एक्सेप्ट करेंगे। तो Socket डॉट ऑन और रिसीव जो भी है, तो यहाँ पे अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, सर्वर ने जो रिक्वेस्ट भेजा है उसको हम लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं कमेंट भी डालता हुआ चलता हूँ ताकि बेटर अंडरस्टैंडिंग बनी रहे। तो यहाँ तक उम्मीद है आपको समझ में आ चुका होगा। तो ये सर्वर ने जो भेजा था उसका हम लोग यहाँ पे एक्सेप्ट करेंगे और इसके अंदर हम लोग को डेटा मिल रहा है तो उसको सबसे पहले डिस्ट्रक्चर कर लेते हैं। उसमें से आईडी मिल रही मुझे, लैटिट्यूड मिल रहा है, लॉन्गिट्यूड मिल रहा है, ये सारी चीज़ें मुझे डेटा में से मिल रही है। अभी यहाँ पे मुझे क्या करना है कि जो मेरा यहाँ पे मुझे क्या करना है अभी, जो मेरा कनेक्शन है उसको मुझे मैप मार्कर लगाना है। तो मैप डॉट सेट व्यू और सबसे पहले लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड और उसके अंदर लेवल ऑफ सिक्सटीन में सेट कर देता हूँ। तो उससे क्या होगा कि एटलीस्ट हम लोग उस उस कोऑर्डिनेट के ऊपर पहुँच जाएंगे। जैसे मैं मुंबई में हूँ तो मुंबई के ऊपर मैं पहुँच जाऊँगा। अब यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ कि अगर उसको आईडी मिली तो उसकी लोकेशन में अपडेट कर दूँगा। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, set lat L A T lat long lat long, और यहाँ पे इस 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 मेथड की मदद से हम लोग उसकी लोकेशन अपडेट करते हुए रहेंगे। तो लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड ये चीज़ हम लोग यहाँ पे सेट कर देंगे। ओके गाइस, और एल्स में अगर उसकी कनेक्शन हमें नहीं मिले, मतलब मार्कर्स के अंदर आईडी एक्सेप्ट ही नहीं है, है ही नहीं डेटा, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, मार्कर्स के अंदर एक न्यू मार्कर हम लोग वहाँ पे उस कोऑर्डिनेट्स के ऊपर लगा देंगे। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, L dot marker. Okay guys, तो मार्कर्स नहीं है वो मार्कर है। और इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, एरे के अंदर लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड ये दो चीज़ सेट कर देंगे। और यहाँ पे उसको हम लोग अपने ऐड टू मैप के अंदर ऐड कर देंगे, ऐड टू मेथड की मदद से।
तो इतने से कोड से हम लोग का पूरा मैप के अंदर हमारा मार्कर के साथ डेटा आ गया होगा। तो यहाँ पे रिफ़्रेश करते तो आप लोग देख सकते हो ब्लू आइकॉन के अंदर जो मार्कर है वो मेरा करंट लोकेशन है गाइस। तो ये मेरा करंट लोकेशन है यहाँ पे मुंबई के अंदर, यहाँ पे मैं अभी बैठा हूँ। ओके गाइस, तो ये था पूरा प्रोसेस कैसे हम लोग पूरा कनेक्शन बना सकते हैं। तो मैं एक बार मैंने लोकेशन को रीसेट करके भी ट्राई किया तो यहाँ पे मुझे मेरी सेम लोकेशन मिल रही है। तो ये था पूरा प्रोसेस गाइस कि कैसे हम लोग को कनेक्शन मिलेगा। अभी हम लोग बात करते हैं कि डिसकनेक्ट अगर हो गया तब कैसे हम लोग उसको हैंडल करेंगे। तो यहाँ पे मैं एक न्यू कनेक्शन वापस एक न्यू टैब में खोलता हूँ। तो पुराने वाले टैब में मैं जाता हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग, यहाँ पे थोड़ा देखिए डार्क शेड हो, मतलब दो कनेक्शन वहाँ पे क्रिएटेड है सेम लोकेशन पे, क्योंकि मैंने सेम टैब और सेम सिस्टम के अंदर ओपन किया हूँ। ओके गाइस, तो यहाँ पे अभी हम लोग ऐड डिसकनेक्ट ये हम लोग ऐड कर देते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग Socket बना लेते हैं, क्लाइंट से रिक्वेस्ट बना लेते हैं, फिर वहाँ पे एक्सेप्ट करेंगे। ओके गाइस, तो यहाँ पे मैं Socket लिखता हूँ, Socket डॉट ऑन, और यहाँ पे client hyphen disconnect D I S disconnected ये मैं लिख देता हूँ। सॉरी फॉर मिसपेल, सही कर लेता हूँ इसको, क्लाइंट हाइफन डिसकनेक्टेड, और इसके अंदर मैं पास कर देता हूँ, इसके अंदर मैं पास कर देता हूँ आईडी। ओके, और आईडी को मैं पास करके यहाँ पे मैं पूरा लिख लेता हूँ if ID is present in the markers. Okay, अगर ये आईडी मार्कर के अंदर प्रेजेंट है तो सबसे पहले उसको लेयर में से हटा दीजिए। ओके, लेयर में से इसको हम हटा देंगे, मैप डॉट रिमूव लेयर, और इसके अंदर हम लोग मार्कर्स जो वो आईडी प्रेजेंट है उसको रिमूव कर देंगे और साथ ही साथ डिलीट भी कर देंगे। और ये इतना हो गया। अभी हम लोग को ये सेम चीज़ सर्वर साइड के अंदर भी करनी है। तो यहाँ पे मैं एक्सेप्ट करता हूँ सर्वर साइड में क्लाइंट की रिक्वेस्ट को, तो Socket.io ऑन, और इसके अंदर डिसकनेक्ट ये कीवर्ड है, इसी को लिखना है हमें यहाँ पे। ये डिटेक्ट करेगा कि जैसे कोई भी आ, कोई भी यूज़र डिसकनेक्ट हो गया या ब्राउज़र बंद करेगा तो ये ऑटोमेटिकली फायर हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं एक्सेप्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं कंसोल डॉट लॉग करके यहाँ पे मैं आईओ के अंदर सारे जितने भी नोड्स कनेक्टेड है सबको मैं एमिट कर देता हूँ कि ये यूज़र ब्राउज़र विंडो बंद कर चुके हैं। तो यहाँ पे रिफ़्रेश करता हूँ मैं और यहाँ पे देख सकते हो क्लाइंट डिसकनेक्टेड आ रहा है, तो तो पुराना था, एक न्यू में ओपन करता हूँ यहाँ पे।
यहाँ पे मैं सब कुछ सही है और यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ कि जो क्लाइंट कनेक्टेड है वो भी यहाँ पे आ जाए। ओके, तो यहाँ पे मैं जो काम करने का टैब उसको बंद कर देता हूँ, रिफ़्रेश करता हूँ। ओके, सो यहाँ पे अभी मैं वापस से रिफ़्रेश करता हूँ, जो क्लाइंट कनेक्टेड है वो आ गए हैं। यहाँ पे न्यू टैब है, इसको मैं ओपन करता हूँ। यहाँ पे मैं जाता हूँ और न्यू टैब में उसको ओपन कर लेता हूँ, लोकेशन थ्री थाउजेंड, और इसको मैं यहाँ पे देख सकते हो आप लोग जो क्लाइंट डिसकनेक्टेड है वो यहाँ पे डिसकनेक्टेड आ रहा है। तो न्यू टैब में वापस से मैं ओपन करता हूँ, एक बार देख सकते हैं डिसकनेक्टेड यहाँ पे आ गया, जो क्लाइंट हमारे यहाँ पे कनेक्टेड था। ओके गाइस, तो ये था पूरा प्रोसेस हमारा, कैसे कनेक्शन चेक करना है, कैसे कनेक्शन बनता है हमारा। तो ये था ओवरऑल प्रोजेक्ट। उम्मीद करता हूँ ये प्रोजेक्ट आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आया होगा और उम्मीद करता हूँ आप लोग इस वीडियो को लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे और इसके अंदर हम लोग और क्या कर सकते हैं आप लोग कमेंट में सजेस्ट करिए, उसके ऊपर अब वीडियो आएगी। जैसे इसके अंदर कोई लोकेशन ऐड करनी है, कोई मैप का व्यू ऐड करना है, सर्च ऐड करना है, जो भी ऐड करना है आप लोग बता दीजिए, उसको ऐड करेंगे। Thank you so much for watching this video.